Nanital में कांग्रेस नेता salman khurshid के घर पर आगजनी और पत्थरबाजी। अगले 2 साल में होगा 75 नई भारत ट्रेन का परिचालन, पीएम मोदी ने किया ऐलान। हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका मन्नू भंडारी का निधन, 90 साल की उम्र में ली अंतिम सांस। दिल्ली में इस साल अब तक डेंगू के 5,277 नए मामले आए सामने, 9 मौतें हुई दर्ज। पीएम मोदी ने भोपाल के विश्व स्तरीय रानी कमलापति रेलवे स्टेशन का किया उद्घाटन। नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं Uttarpradesh बुलेटिन की। आजमगढ़ में आज नेहरू हॉल में सपा के समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें सपा महिला सभा की राष्ट्रीय सचिव बनाए जाने पर सुनीता सिंह का जोरदार स्वागत किया गया। इस दौरान पूर्व मंत्री और सदर विधायक समेत कई दिग्गज सपा नेताओं ने सुनीता सिंह का स्वागत किया। इस दौरान सुनीता सिंह ने कहा कि वो अधिक से अधिक संख्या में महिलाओं को पार्टी से जोड़ने में कामयाब रहेंगी। आगे सुनीता सिंह ने राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव का आभार प्रकट करते हुए कहा कि भाजपा सरकार में महिलाएं, नौजवान और किसान सभी परेशान हैं। आए दिन महिलाओं के साथ घटनाएं हो रही हैं। बीजेपी सरकार में महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। अब प्रदेश की जनता परिवर्तन चाहती है। फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत के बयान भीख में मिली आजादी से पूरे देश में विरोध प्रदर्शन चल रहा है। इस कड़ी में सपा छात्र के कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन करते हुए डीएम को ज्ञापन सौंपकर मुकदमा दर्ज कराने की मांग उठाई है। इस दौरान छात्र सभा जिलाध्यक्ष ने कंगना रनौत के बयान पर कहा कि कंगना के इस बयान से स्वतंत्रता सेनानियों का भी अपमान हुआ है।
ये मामला बॉलीवुड की अभिनेत्री कंगना रनौत ने जो वो 2014 को आज़ादी मान रही है, 2047 को भीख में जो उनका बयान है, उस बयान पर हमने आज डीएम साहब से मुकदमा दर्ज और पद सम्मान वापस लेने के लिए मांग किया है। अगर ये उनके हम मुकदमा दर्ज नहीं होगा, आने वाले दिनों में हम पूरा जोरदार तरीके से।
प्रतापगढ़ में विधायक डॉक्टर R.K. Verma का बड़ा बयान सामने आया है, जहां विधायक ने कंगना रनौत को पद्मश्री पुरस्कार दिए जाने को लेकर बयान दिया। विधायक R.K. Verma ने कहा कि देश में अश्लीलता परोसने वालों को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। इसी बयान के साथ विधायक डॉक्टर R.K. Verma ने सरकार पर भी जमकर निशाना साधा। बता दें कि डॉक्टर R.K. Verma Vishwanathganj विधानसभा से विधायक है। डॉक्टर R.K. Verma में क्या कुछ कहा है, आइए आपको भी सुनाते हैं।
तो यह सरकार की मानसिक दिवालियेपन का सबूत है। तो जी मैं तो ये समझता हूँ कि सरकार ने ऐसे व्यक्ति और व्यक्तित्व का चुनाव करके इस पुरस्कार को दिया जिससे पूर्व में जिन हस्तियों को यह सम्मान मिला है या पुरस्कार मिला है वह भी शर्मसार हुई हैं, उनका भी अपमान हुआ है। और जिसने देश में असहिष्णुता परोसा हो, जिसने देश में अश्लीलता परोसा हो, उसको सरकार पद्मश्री पुरस्कार से नवाजे, तो यह सरकार की मानसिक।
सपा महिला सभा की राष्ट्रीय अध्यक्ष जूही सिंह अपने पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत सिद्धार्थनगर जिला मुख्यालय पहुंची, जहां सपा जिला कार्यालय पर जूही सिंह का जोरदार स्वागत किया गया और उन्होंने कार्यकर्ताओं के साथ बैठक भी की। बाद में मीडिया से बात करते हुए सपा महिला सभा की राष्ट्रीय अध्यक्ष जूही सिंह ने कहा कि पूर्वांचल में सपा की बढ़ रही लोकप्रियता से योगी सरकार डर गई है। सपा की क्रांति रथ यात्रा को रोकना इसका प्रमाण है। उन्होंने भाजपा सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि योगी सरकार ने सपा की महत्वाकांक्षी योजनाओं को रोककर लोगों के साथ विश्वासघात किया है। इस चुनाव में जनता इसका जवाब देगी। यूपी में महिला सुरक्षा और लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हुए उन्होंने कहा कि इससे महिला सुरक्षा और लॉ एंड ऑर्डर बदतर होती हुई जा रही है। और जूही सिंह ने कहा कि इस बार प्रदेश में सपा को 400 से ऊपर सीट मिलेगी।
गाजीपुर की क्रांति रथ यात्रा क्यों रोकी है Uttarpradesh सरकार ने? सबसे पहला प्रश्न ये है, क्या Uttarpradesh सरकार डर गई है? अभी पूर्वांचल में हमने कदम रखा है तो पहले इसकी बात करें। पहले ये बताएं कि पूर्वांचल एक आयोग का गठन करना था योगी आदित्यनाथ को, वो कहाँ है? पहले ये बताएं कि गोरखपुर की मेट्रो कहाँ है? पहले ये बताएं कि कौन सा बिजली का संयंत्र उन्होंने Uttarpradesh में लगाया? समाजवादी पेंशन क्यों रखी, क्यों बंद की? और रानी लक्ष्मीबाई कोष क्यों बंद किया? आशा ज्योति केंद्र जो हमने बनाए थे उसका उद्घाटन अभी तक नहीं हुआ है। ITI, polytechnic.
Sonbhadra में समाजवादी पार्टी लोहिया वाहिनी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य बनने पर मोहम्मद सद्दाम का जोरदार स्वागत किया गया। सपा कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया, फूल मालाओं से उनका भव्य स्वागत किया गया। मोहम्मद सद्दाम के स्वागत में सभी वर्गों के लोग मौजूद रहे। बातचीत के दौरान मोहम्मद सद्दाम ने बताया कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर प्रदीप तिवारी के संरक्षण में मोहम्मद सद्दाम ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की सदस्यता ग्रहण की।
वहीं अब खबर मिर्जापुर से है, जहां 2022 का चुनावी बिगुल बजते ही नेताओं का स्वागत और स्वरूप मौसम की तरह बदल जाता है। जो नेता बुलाने पर नहीं आते वो इन दिनों बिन बुलाए मेहमान बन रहे हैं। गली चौक चौराहे से लेकर तमाम छोटे बड़े कार्यक्रम में शिरकत करते नजर आ रहे हैं, जिसका एक नमूना मिर्जापुर मड़िहान विधानसभा से सामने आया है, जहां क्षेत्र से विधायक और ऊर्जा राज्य मंत्री रमाशंकर पटेल का मंदिर में लोगों के साथ बैठकर भोजन और भजन कीर्तन करते और झांझ बजाते हुए वीडियो सामने आया है। चंदौली के अलीनगर थाना क्षेत्र में बीते शनिवार की सुबह एक युवक की पीट पीट कर हत्या कर दी गई, जिसकी परिजनों ने शिकायत भी दर्ज कराई है, लेकिन इस मामले में बस 2 आरोपियों की ही अब तक गिरफ्तारी हो पाई है। इस पूरे मामले पर पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष छात्र बली सिंह ने पीड़ित परिवार के घर पहुंचकर उनका ढांढस बढ़ाया। उन्होंने मृतक के पिता के आंखों से आंसू पोंछते हुए कहा कि हम आपकी पूर्ण रूप से मदद करेंगे और चाहे जो भी हो जाए हम हत्यारों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने का काम करेंगे। इस दौरान उन्होंने कहा कि जब तक आपको न्याय नहीं मिलेगा तब तक हम चैन से नहीं बैठने वाले हैं।
बहुत खुश नहीं है, सब लोगों की गिरफ्तारी होना चाहिए, हमको न्याय मिलना चाहिए। न्याय प्रक्रिया के हिसाब से जो न्याय होता है, जो कार्रवाई होनी चाहिए, उससे हम बहुत संतुष्ट नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी से ये अनुरोध करना चाहते हैं कि जल्द से जल्द उनका कार्रवाई हो, उनके ऊपर तत्काल एक्शन हो। हम यही चाहते हैं, हमको न्याय मिले, हमको न्याय मिलना चाहिए। बताइए, हमारा बच्चा आज तीसरा दिन चल रहा है, अभी तक 2 लोगों की गिरफ्तारी।
आपसे बात हुई, आपने जो घटना बताया बहुत निंदनीय घटना है। ऐसे ऐसे लोग को समाज में रहने का अधिकार नहीं है। एक शरीफ परिवार का बच्चा था, उसे इस तरह से बुला के सुबह और इतनी दर्दनाक हत्या मार के, कुचल के, पत्थर से मार के हत्या की गई है।
बुलंदशहर में रविवार रात्रि को अज्ञात चोरों ने नेहा चौधरी सरस्वती शिक्षा विद्या मंदिर रानीवाला चौराहे विद्यालय का ताला तोड़कर चोरी की वारदात को अंजाम दिया। वहीं जब विद्यालय सोमवार को खोला गया तो देखा गया कि उसके ताले तोड़कर सेफ, अलमारी और संदूक में रखा हुआ कुछ जरूरी सामान और करीब 1500 रुपए की नकदी निकालकर चोर अपने साथ ले गए थे। फिलहाल प्रधानाचार्य तेजवीर शर्मा ने अज्ञात चोरों के खिलाफ अहमदगढ़ थाने में तहरीर दी है, जिसके आधार पर पुलिस जांच पड़ताल में जुटी है।
में क्या घटना हुई है?
सर, 14 नवंबर की रात को विद्यालय का मेन गेट का छोटे जो लॉक होता है उसका ताला तोड़ा है और कुछ अज्ञात व्यक्ति इसके अंदर घुसे हैं और उन्होंने चोरी की है। उस चोरी में जैसे फर्स्ट एड बॉक्स हुआ, उसका सामान था उसे ले गए, फर्स्ट एड बॉक्स ले गए, उसमें कुछ पैसे थे बच्चों के फाइन के करीब 500 रुपये 700 रुपये के आसपास, उनको ले गए। और प्लस बच्चों का खाद्य पदार्थ यानी कैंटीन का कुछ सामान था जैसे कि चॉकलेट, बिस्किट। पुलिस को सूचना दी है इस घटना की सुबह ही हमने। पुलिस मौके पर आई है, वो जांच पड़ताल करके गए, मौका करके गए और हम खुद थाने गए और थाने जाकर के पुलिस स्टाफ के साथ।
मैनपुरी के बेवर थाना क्षेत्र के ग्राम बंजरिया में मेड़ काटने को लेकर भाइयों में विवाद हो गया। विवाद में मारपीट के दौरान फायरिंग की गई, जिसमें दोनों पक्षों से अधेड़ सहित 5 लोग घायल हो गए हैं। पूरा मामला थाना क्षेत्र के ग्राम बजरिया का है, जहां निवासी सत्यपाल सिंह और ज्ञान सिंह दोनों भाई हैं। सत्यपाल का खेत की मेड़ काटने को लेकर ज्ञान सिंह और उनके पुत्रों से विवाद हो गया, जिस पर ज्ञान सिंह और उनके पुत्रों ने घर में घुसकर उनकी पत्नी से भी मारपीट की। इस संबंध में बेवर थाना प्रभारी सुरेश चंद्र शर्मा ने बताया कि दोनों पक्षों की ओर से कोई तहरीर नहीं दी गई है। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
मेड़ के पीछे झगड़ा हुआ, सब ट्रैक्टर चला रहे, उनको बड़ा भैया और राहुल हमारा ट्रैक्टर पूरी गाड़ी फोड़ रही, डंडा और बेलचा।
ट्रैक्टर पूरो फोड़ डारो, पूरी गाड़ी फोड़ डारी, एक डंडा मेरे मार दो, दूर से फेंक फेंक के डंडा मार रहे थे, बेलचा मार रहे।
हाँ।
सर ऐसा था, वो हमारे हर साल आलू को नुकसान कर रहे थे। इस बार हमने ये बोला अपनी मेड़ चढ़ा दो, वो बोले कि नहीं ऐसा कुछ नहीं करेंगे। जब हम लोगों ने बोला उन्होंने पूरी अपने ट्रैक्टर से मेड़ काट दी। जब हमने बोला हम लोग खेत पे काम कर रहे थे, वो उनके बड़े लड़के का नाम नीरज सिंह, उससे छोटे कल्लू सिंह का, और कल्लू पे तमंचा, सुक्की पे तमंचा, नीरज पे लाठी और उनके पिताजी पे फावड़ा। और।
रायबरेली के बछरावा ब्लॉक के बगाही प्राथमिक विद्यालय में प्रिंसिपल मुन्नी देवी पहुंची तो उस दौरान सहायक अध्यापिका नहीं पहुंची थी। लेट पहुंचने की वजह से प्रिंसिपल ने शिक्षकों का अटेंडेंस रजिस्टर छिपा दिया था और इसी बात को लेकर सभी शिक्षक प्रिंसिपल पर आक्रामक हो गए। इसी बीच किसी ने पूरे घटनाक्रम का वीडियो किसी ने बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। ये पूरा मामला संज्ञान में आने पर बीएसए शिवेंद्र प्रताप सिंह ने जांच कराकर कार्रवाई का आदेश दिया है। मैनपुरी के करहल थाना क्षेत्र से 3 अंतरजनपदीय लुटेरों को करहल पुलिस और सर्विलांस टीम ने गिरफ्तार किया है। ये लुटेरे आसपास की कई लूट की वारदात में शामिल रहे हैं। आपको बता दें कि 5 नवंबर को थाना करहल में दिहुली मार्ग पर लुटेरों ने तमंचे के बल पर दंपत्ति से लूट की घटना को अंजाम दिया था। इन लुटेरों ने दंपत्ति से जेवरात और बाइक लूटी थी। आज इनकी गिरफ्तारी हो चुकी है और लुटेरों के कब्जे से पुलिस ने सामान समेत अवैध हथियार भी बरामद किए हैं।
5 तारीख को एक घटना हुई थी, सनसनीखेज घटना, जिसमें हस्बैंड वाइफ सिरसागंज की तरफ से मैनपुरी की तरफ आ रहे थे और उसमें एक गाड़ी से आ रहे थे, उसी में बदमाशों के द्वारा उनको जो है रोका गया। सनसनीखेज घटना असलहे के बल पर की गई और उनके गहने लूटे गए और साथ में उनकी मोटरसाइकिल भी छीन ली गई थी। इसमें करहल पुलिस और सर्विलांस की पूरी टीम लगी थी, तभी से ट्रैक किया गया इसको और ट्रैकिंग के बाद फिर इसमें।
सिद्धार्थनगर के बासी तहसील में जहां एक तरफ केंद्र और प्रदेश सरकार हर ग्राम पंचायतों में राशन उपलब्ध करा रही है, वहीं कोटेदार कार्ड धारकों के ऊपर धौस जमाने का मामला सामने आया है। लेकिन कोटेदार के द्वारा एक यूनिट पर 1 किलो हर कार्ड धारक को ही दिया जा रहा है। लोगों की काफी शिकायतें भी सामने आ रही है। विरोध करने पर कोटेदार धमकाता हुआ भी नजर आ रहा है। इसके बारे में कोटेदार राम दयाल से जब पूछा गया तो कोटेदार ने कहा ऐसा कोई मामला नहीं है। जबकि पूर्ति अधिकारी से बात की गई तो उन्होंने कहा कि ऐसा कोई मामला संज्ञान में नहीं आया है, अगर इस तरह की शिकायत आती तो इसकी जांच कर कार्रवाई की जाएगी। मुजफ्फरपुर की रहने वाली महिला अपने बच्चों के साथ कल सद्भावना एक्सप्रेस से मुरादाबाद जाने के लिए निकली। महिला की ट्रेन में रिजर्वेशन नहीं थी, लिहाजा ट्रेन में चेकिंग के दौरान टीटी ने महिला से टिकट और जुर्माने की बात कही, जिसके बाद महिला ने सीट की डिमांड की तो टीटी ने उसे पेंट्री कार में बैठा दिया, जिससे बाद महिला ने आरोप लगाया कि टीटी ने उसके साथ छेड़छाड़ शुरू कर दी। जब महिला ने इसका विरोध किया तो टीटी ने उसे धमकाना शुरू कर दिया। महिला ने फोन करके अपने पति को इसकी जानकारी दी और पति के कहने पर आज जब ट्रेन सुल्तानपुर जंक्शन पहुंची तो महिला ने जीआरपी से पूरे मामले की लिखित शिकायत की। मीरजापुर के अहरौरा थाने के बरही गांव में नदी किनारे बीच धाम लगने वाले मेले में प्रदेश के जनपद ही नहीं बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश सहित कई जगह पर लाखों की तादाद में भक्त बाबा के दरबार में माथा टेकने आते हैं। 3 दिन तक चलने वाले मेले में दूर दराज से मन्नतें लेकर आने वाले भक्तों का तांता लगा रहता है। मेले में पहुंचे भूत प्रेत बाधा से ग्रसित पुरुष और महिलाओं को भी बाधा से मुक्ति मिलती है। वहीं दरबार में आने वाले भक्त का मानना है कि साल में एक बार दर्शन करने के बाद दवाई से छुटकारा मिल जाता है और उनकी हर मनोकामना पूरी होती है।
सिद्धार्थनगर सदर तहसील के धर्मपुर में जिला कृषि अधिकारी सीपी सिंह ने अपनी टीम के साथ 15 उर्वरक की दुकानों पर छापा मारा। उर्वरक की दुकानों पर पीओएस मशीन पर दर्ज स्टॉक और स्टॉक बोर्ड का निरीक्षण किया गया। साथ ही थोक विक्रेताओं के गोदाम का निरीक्षण करके कंपनियों के बफर गोदाम का भी निरीक्षण किया गया। जिला कृषि अधिकारी ने 15 दुकानों से 2 नमूने लिए और एक दुकान को सील भी किया गया। इस कार्रवाई में उर्वरक व्यापारियों में दहशत का माहौल देखने को मिला।
तक हम 15 दुकान का निरीक्षण कर चुके हैं। आज दिन भर मैं इधर बॉर्डर एरिया में रहूंगा और सतत निगरानी रख रहा हूं। मेरी टीम भी है साथ साथ, अगर दूसरे जगहों पर टीम चल रही है। कहीं भी कोई दुकानदार अधिक मूल्य पर उर्वरक का बिक्री करेगा या उर्वरकों की तस्करी करते हुए लिप्त पाया जाएगा तो उसके विरुद्ध प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज करा करके कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। किसान भाइयों से आपके माध्यम से मेरा अनुरोध है कि वो धैर्य बनाए रखें। उर्वरक की पर्याप्त उपलब्धता हम लोगों ने सुनिश्चित कराई है। 1-2 दिन में हमारी एक और रैक आ रही है। हर दुकान पर फिर हम आवश्यकता के।
सिद्धार्थनगर में यातायात महीने के मौके पर सिद्धार्थनगर के साड़ी तिराहे पर अपर पुलिस अधीक्षक सुरेश चंद्र रावत की अगुवाई में यातायात नियमों का प्रचार करते हुए गुलाब के फूल बांटे और यातायात नियमों का उल्लंघन करने वाले चालकों की काउंसलिंग का आयोजन किया गया। जिन दो पहिया वाहन चालकों ने हेलमेट लगाया हुआ था और जिन पर चार पहिया वाहन चालकों ने सीट बेल्ट लगाई हुई थी, उनकी सराहना करते हुए उन्हें गुलाब के फूल बांटे और जिन्होंने नियमों का उल्लंघन किया उन सभी को सड़क के किनारे 30 मिनट तक रोककर काउंसलिंग की गई। सिद्धार्थनगर के थाना कोतवाली जोगिया के NH 233 Jogiya Karaunda के बीच दो बाइकों की आपस में जोरदार टक्कर हो गई। इस दौरान सड़क हादसे में 4 लोग घायल हो गए, जबकि गंभीर रूप से घायल 2 लोगों को इलाज के लिए गोरखपुर रेफर किया गया। तो सड़क हादसे में 4 लोग घायल हो गए हैं। एक बार फिर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। आपको बता दें कि 2 बाइक की जोरदार भिड़ंत हो गई, जो कि NH 233 Jogiya Karaunda के बीच में हुई। Uttarpradesh के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए बने रहिए prime tv के साथ।